सोचो, बिना किसी चीरे या रेडियेशन के इंसानी शरीर के अंदर का नजारा देख पाना और वो भी कितनी डिटेल में ये कमाल है Magnetic Resonance Imaging का, जिसे हम MRI के नाम से जानते हैं Medical Science में MRI ने एक तरह से क्रांती ला दी है इसकी मदद से डॉक्टर्स कई तरह की बीमारियों का पता बड़ी आसानी से लगा पाते हैं Brain Tumor से लेकर लिगामेंट टियर तक MRI हमारे शरीर के अंदर की चीजों की बारीक जानकारी देता है अलग-अलग तरह की बीमारियों के इलाज में MRI डॉक्टर्स के लिए एक बहुत ही अहम उपकरण बन गया है इससे डॉक्टर्स को मरीजों का सही इलाज तै करने और इलाज का असर देखने में मदद मिलती है शरीर के अंदर के अंगों और टिश्यूज को इतने डिटेल में देख पाने की वजह से मरीजों का इलाज पहले से कहीं बहतर हुआ है और अंगिनत जिंदगियां बच पाई है MRI का सफर शुरू हुआ 1970 के दशक में वैग्यानिक पॉल लॉटरबर्ड और सर पीटर मैंसफिल्ड के कमाल के काम की बजह से उन्होंने खोज की कि तेज मैगनेटिक फील्ड और रेडियो वेव्स की मदद से इंसानी शरीर के अंदर की तस्वीरें बनाई जा सकती है इस खोज के लिए उन्हें 2003 में मेडिसन का नोबेल पुरसकार मिला पहले के MRI मशीन आज के मुकाबले बहुत बड़े और धीमें हुआ करते थे लेकिन जैसे जैसे टेकनोलोजी आगे बढ़ी, MRI तेज, ज्यादा सटीक और दुनिया भर के मरीजों के लिए आसानी से उपलब्ध हो गया MRI टेकनोलोजी का विकास इंसानी दिमाग की ताकत और स्वास्थे सेवाओं को बहतर बनाने की हमारी चाहत का सबूत है MRI के पीछे छुपा है मैगनेटिस्म और रेडियो वेव्स का एक दिल्चस्प खेल MRI मशीन असल में एक बहुत बड़ा चुम्बक होता है जो मरीज के चारों और एक शक्तिशाली मैगनेटिक फील्ड बनाता है ये मैगनेटिक फील्ड शरीर में मौझूद पानी के कणों को एक लाइन में खड़ा कर देता है जो स्वाभाविक रूप से बहुत ज्यादा मात्रा में होते हैं जब शरीर के किसी खास हिस्से पर रेडियो वेव्स डाली जाती है तो ये लाइन में लगे पानी के कण सिगनल छोड़ते हैं जिनें MRI मशीन पकड़ लेता है फिर इन सिगनल को कंप्यूटर की मदद से शरीर की डिटेल वाली इमेज़ेज में बदल दिया जाता है अलग-अलग टिश्यू अलग-अलग तरह के सिगनल छोड़ते हैं जिससे डॉक्टर्स को उन्हें पहचानने में मदद मिलती है सेक्शन 4 The Power of Clarity Benefits of MRI MRI का सबसे बड़ा फायदा यह है कि यह सॉफ्ट टिश्यूज की साफ तस्वीरें दिखा सकता है जो कि साधारन X-ray नहीं कर पाते यह MRI को दिमाग, रीड की हड़ी, मानस्पेशियों, लिगामेंट्स और शरीर के अंदरूनी अंगों से जुड़ी बीमारियों का पता लगाने के लिए बहुत उप्योगी बनाता है MRI का एक और बड़ा फाइदा यह है कि इसमें Ionizing Radiation का इस्तेमाल नहीं होता, जो कि सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है यह MRI को गर्भवती महिलाओं और बच्चों सहित कई तरह के मरीजों के लिए एक सुरक्षित विकल्ब बनाता है MRI एक Non-Invasive प्रक्रिया है, यानि इसमें मरीज को ज्यादा तकलीफ नहीं होती Section 5, Addressing Concerns, Potential Drawbacks of MRI हालांकि MRI के कई फाइदे हैं, लेकिन कुछ नुकसान भी हैं, जिनके बारे में जानना जरूरी है एक आम चिंता है Claustrophobia, क्योंकि MRI मशीन में मरीज को एक संकरी सुरंग जैसी जगह के अंदर लेटना पड़ता है कुछ लोगों को इससे घबराहट या बेचैनी हो सकती है दूसरी बात ये है कि कुछ MRI स्कैन में Contrast Dye का इस्तिमाल किया जाता है हाला कि यह आम तोर पर सुरक्षित होता है लेकिन कुछ मरीजों को इससे ऐलर्जी हो सकती है MRI स्कैन कराने से पहले मरीजों को अपने डॉक्टर को किसी भी ऐलर्जी या पहले से मौझूद बीमारी के बारे में बताना ज़रूरी है Section 6 Looking Ahead, The Future of MRI MRI का भविष्य उज्ज्वल है निरंतर शोध और विकास से यह तकनीक और भी शक्तिशाली और मरीजों के लिए आसान होती जा रही है Veganic Scan का समय कम करने, छवी की गुणवत्ता में सुधार करने और नए Contrast Agents विकसित करने के तरीके खोज रहे हैं जो ज्यादा सुरक्षित और प्रभावी हो एक आशा जनक विकास है Open MRI Machine का निर्मान जिसमें खुली डिजाइन होती है ताकि क्लॉस्ट्रोफोबिया की समस्या का समाधान हो सके एक और नवाचार है MRI छवियों का विशलेशन करने के लिए Artificial Intelligence का उपियोग जो बीमारियों का जल्दी और ज्यादा सटीक निदान करने में मदद कर सकता है जैसे जैसे तक्नीक आगे बढ़ेगी हम उम्मीद कर सकते हैं कि MRI स्वास्थ्य सेवा में क्रांती लाने और मरीजों के इलाज को बेहतर बनाने में और भी बड़ी भूमिका निभाएगा